नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल में। हम बात करने वाले हैं कर्क राशि वाले जातक का यह सप्ताह 26 जून से 2 जुलाई तक कैसा रहेगा, तो आइए जानते हैं। आपकी चंद्र राशि में शनि आठवें भाव में मौजूद हैं। तनाव का सीधा असर तबीयत को खराब कर सकता है और ऐसा ही कुछ आप इस सप्ताह भी महसूस करेंगे, क्योंकि निजी जीवन में चल रही अशांति आपके तनाव में वृद्धि का मुख्य कारण बनेगी, जिससे सेहत खराब हो सकती है। इस सप्ताह आपके अंदर रचनात्मक विचारों की वृद्धि होगी, जिससे आप कई पैसे कमाने के नए मौके ढूंढते हुए अच्छा मुनाफा कमा सकेंगे। हालांकि इस दौरान हर दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने से पहले आपको उन्हें तसल्ली बख्श आराम से पढ़ने की सलाह भी दी जाती है। यदि इस सप्ताह आपको कोई बड़ा निर्णय लेना है तो किसी भी चीज को अंतिम रूप देने से पहले अपने परिवार की राय जरूर लें, क्योंकि संभव है कि महज आपका अपना फैसला कुछ दिक्कत खड़ी कर सकता है। ऐसे में बेहतर परिणाम पाने के लिए परिवार में तालमेल पैदा करें और घर के बड़ों के अनुभव का लाभ उठाते हुए हर फैसले में उनकी सलाह लें। आपकी चंद्र राशि में बृहस्पति दसवें भाव में मौजूद हैं और इस सप्ताह दफ्तर में स्नेह और सकारात्मक माहौल बना रहेगा, जिसके कारण आप अपने सहकर्मियों का उचित सहयोग प्राप्त करते हुए अपने किसी महत्वपूर्ण कार्यों को पूरा कर सकेंगे। इससे आप उस काम से जल्द ही फ्री होते हुए समय से पहले ही घर जा सकते हैं और परिवार का साथ अच्छा समय व्यतीत कर सकते हैं। कई छात्र दूसरे छात्रों के उपकरण देखकर अपने पास उनका अभाव महसूस कर सकते हैं, जिसके कारण वो इस सप्ताह अपने घर वालों से किसी नए स्मार्टफोन या लैपटॉप की मांग भी करते दिखाई देंगे। हालांकि उन्हें इस बात को नहीं भूलना चाहिए कि आपके माता-पिता पहले ही अपना खून पसीना एक करके आपको उत्तम शिक्षा दिला रहे हैं और अब आपकी ये मांग उनके आर्थिक बजट को बिगड़ते हुए उन पर अतिरिक्त बोझ डाल सकती हैं।
उपाय, चंद्राय नम का प्रतिदिन ग्यारह बार जप करें। इस वीडियो में बताई गई सारी बातें और दी गई जानकारियां केवल मान्यताओं और ग्रह गोचर से लेकर चंद्रमा तक ही आधारित है, जो कि जीवन में कोई भी फैसला लेने के लिए पर्याप्त नहीं है। आता है, कोई भी निर्णय लेने से पहले ज्योतिष से संपर्क करें। किसी भी नुकसान के लिए मेरा चैनल जिम्मेवार नहीं होगा। और दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। उम्मीद है आप लोग मेरी बातों से सहमत होंगे। तो दोस्तों, आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, जय हनुमान।